हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी ये साबूदाने के टिक्के बना रही हूँ, जो व्रत में हम बनाते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी साबूदाना लिया है और साबूदाना हमारा जो छोटे वाला बिल्कुल बारीक वाला होता है वो वाला साबूदाना है, ये बहुत जल्दी भीग जाता है। इसको हम पंद्रह बीस मिनट में ये अच्छे से फूल जाता है। तो इसके ऊपर मैंने पानी डाल लिया है और अभी हाथ से इसको मिक्स कर लेंगे, जो इसका स्टार्च है वो निकल जाए ताकि। और अभी इसके ऊपर हम और पानी डालकर इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो हम निकाल लेंगे। तो इसको मैंने दो बार पानी से निकाल लिया है और अभी इसको मैं भीगने के लिए रख दूँगी। वैसे आधा घंटा में ही तैयार हो जाता है, लेकिन मैंने इसको दो घंटे के लिए रख दिया था पहले ही। और अभी आप देख सकते हैं इसका एक एक दाना बिल्कुल अलग हो चुका है। और अभी मैंने दो आलू मैश किए हुए लिए हैं, इसको मैंने अच्छे मैशर से मैश कर लिया था आलू को। और अभी पिसी हुई मूंगफली लिया है, या आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चम्मच मैंने नमक लिया है, व्रत वाला नमक लिया है, और amchur powder लिया है और जीरा पाउडर लिया है। तो आप amchur powder की जगह आप नींबू यूज़ कर सकते हैं। और दो मैंने मिर्च लिया है और एक चम्मच मैंने लाल मिर्च लिया है। अगर आप लाल मिर्च नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। और हरा धनिया इसके अंदर मैंने काट के ऐड कर लिया है। और अब इसको हम अच्छे से हाथ से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो मैशर से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन मैंने हाथ से बहुत अच्छे से ये मैश हो जाता है। और अभी इसको मैंने हाथ से अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इसको हम गोल गोल TikKI बनाएंगे। तो मैंने हाथ में घी लगा लिया है, इससे क्या है जो TikKI है वो हमारे हाथ में चिपकेंगी नहीं और बहुत ही अच्छी इसकी शेप आ जाएगी। तो मैंने गोल गोल करके हाथ से, दोनों हाथों से बीच में रखते हुए और अच्छे से गोल गोल करके इसको TikKI की शेप दे लिया है। और हमें ये थोड़ी पतली बनानी है क्योंकि ये तवे में बहुत अच्छे से सिक जाती है। तो अभी इनको मैंने सबको तैयार कर लिया है और थोड़ी सी मैंने इनको पतला ही बनाया है। आप देख सकते हैं पतली बनी है और बहुत जल्दी बनकर पक जाती है। तो अभी मैंने पैन ले लिया है और पैन में मैंने एक चम्मच घी लिया है। आप चाहे तो तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, अगर जैसे आपको पसंद हो, लेकिन मैं व्रत में घी यूज़ करती हूँ, इसलिए मैंने घी में इसको फ्राई किया है। और ये घी इसी में बहुत अच्छी क्रिस्पी बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैंने सबको पैन के ऊपर अच्छे से रख लिया और अब इसको पाँच मिनट के लिए मैं ऐसे पका लूँगी।
और अभी हमारी इसको पलट कर देख लेंगे बीच में, तो ये देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्राई हो चुकी है और देखने में लग रही है क्रिस्पी है एक साइड से। तब दूसरी साइड से भी हम इसको सारे को पलट के दूसरी साइड से भी हम अच्छे से इसको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। और अभी इसको भी पाँच मिनट हो चुके हैं, इसको भी हम पलट कर देख लेंगे कि दूसरी साइड से सिकी कि नहीं सिकी। तो अभी देख सकते हैं दूसरी साइड से बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है, बहुत अच्छे से बनी है। दोस्तों अगर आपने एक बार इसको बनाया तो आप इसको बार बार बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है। और देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी बनी है, बिल्कुल ही साथ में सॉफ्ट भी बनी है, बहुत ही अच्छी बन बनकर तैयार हुई है। और अभी इसको हम दही के साथ खाएंगे क्योंकि बिल्कुल TikKI वाला ही टेस्ट आता है। तो अब दही में मैंने व्रत वाला नमक ऐड किया है और लाल मिर्च ऐड किया है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। और मैंने जीरा पाउडर भुना हुआ वो ऐड किया है। और हमारी vert ki recipe बनकर तैयार है। अब हम कुछ और अब हम कुछ मीठा बनाते हैं। तो मीठा बनाने के लिए मैंने एक गिलास दूध लिया है और थोड़ा सा इसके अंदर मैंने पानी ऐड किया है। आप दूध अपने मेंबर के हिसाब से ले सकते हैं, अगर ज़्यादा मेंबर के लिए बना रहे हैं तो आप ज़्यादा दूध लेंगे। और अभी दूध को मैंने अच्छे से हिला लिया है, ये बॉईल हो चुका है, एक बार उबाल आ चुका है इसके अंदर। इसको मैंने अच्छे से पका लूँगी। और थोड़ा सा इसके अंदर मैंने घी ऐड किया है। घी से भी हमारा जो दूध है वो नीचे लगेगा नहीं, चिपकेगा नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा दूध पकने लग गया है। और अभी इसको मैं अच्छे से पकाऊंगी। तो दूध में दो उबाल आ चुके हैं। और अभी इसके अंदर मैंने चीनी ऐड किया है। चीनी मैंने एक गिलास के अंदर 200 ग्राम ही चीनी ऐड किया है। आप चीनी अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी इसके अंदर मैंने डाला है मूंगफली का पाउडर बना रखा था पीस के बिल्कुल, वो इसके अंदर मैंने ऐड किया है। क्यों मूंगफली तो हम व्रत में खाते ही हैं, इसके अंदर हम सारी वही चीज़ें ऐड करेंगे जो हम व्रत में खाते हैं। तो अभी मैंने तीन चम्मच मूंगफली का पाउडर ऐड कर लिया है। और अब इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे, दो से तीन मिनट के लिए उबाल दे देंगे। तो आप देख सकते हैं दूध के अंदर हमारा अच्छे से उबाल आ चुका है।
इसको हमें अच्छे से पकाना है। और अभी उबाल आने के बाद इसके अंदर मैंने एक चम्मच coconut powder डाला है। इससे क्या हमारी जो रबड़ी है वो अच्छे से गाढ़ी होगी और बढ़िया से टेस्ट भी अच्छे से आएगा। और अभी मैंने ड्राई फ्रूट इसके अंदर ऐड कर लिया है जो पीस के रखा था पहले से, और हमारी रबड़ी बनकर तैयार है। और आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी बनी हुई है, बहुत ही अच्छी बनती है। ठंडा होने के बाद तो ये और भी अच्छी लगती है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड subscribe करें। और एक कटोरी में मैंने इसको निकाल लिया और ऊपर से थोड़ा केसर के धागे और ड्राई फ्रूट ऐड कर दिया इसके अंदर और ठंडा होने के बाद सर्व करेंगे। दोस्तों, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।